नमस्कार, अन्नपूर्णा रसोई एंड होम रेमेडीज़ में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ में बहुत ही टेस्टी और Traditional Style से बनाए हुए श्रीखंड की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए देखिए, मैंने डेढ़ लीटर दूध का दही जमा लिया है। देखिए, दही बहुत अच्छे से जम गया है और बिल्कुल ताज़ा दही है। चार घंटे पहले मैंने इसको जमाया हुआ था। अब देखिए, इसको हम एक पतीला ले लिया मैंने। इसके ऊपर एक मलमल का कपड़ा रख देंगे हम। ये देखिए, मलमल का कपड़ा ले लिए हैं। और इसमें हम दही को डाल देंगे। दही का हमको चक्का बनाना है श्रीखंड बनाने के लिए। ये देखिए, सारा दही मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम इसको बांध के रख देंगे। इसको हमको बांध देना है पूरा एक जगह हमको। देखिए, इस तरीके से एक जगह हम दही कर लेंगे और थोड़ा हाथों की सहायता से दबा लेंगे और फिर हम इसको बांध देंगे और किचन में इसको किसी हुक की सहायता से ऊपर लटका देंगे हम। बीच में हम थोड़ा सा दबाते हुए इसका बीच बीच में पानी निकालते जाएँगे। चार घंटे के लिए हम इसको लटका के रख देंगे। देखिए, मैंने ऊपर हुक में इसको लटका दिया है। तीन चार घंटे के बाद इसका पूरा पानी निकल जाएगा। बीच बीच में मैं इसको थोड़ा दबाते जाऊंगी। दही भी हमारा मीठा था और इसका जब पूरा खट्टा पानी निकल जाएगा तो दही खट्टा नहीं रहेगा। अब देखिए, चार घंटे हो चुके हैं और बीच में मैं इसको दबाते गई हूँ, इसलिए इसका पूरा पानी निकल चुका है, आप देख सकते हैं। तो डेढ़ लीटर दूध का दही जमाया था मैंने और ये करीब 400 ग्राम हो गया है। ये देखिए, इस तरीके से हो गया है, चक्का बन गया है इसका। इसका पूरा पानी निकल चुका है, आप देख सकते हैं। आप देखिए, पनीर की तरह हो चुका है ये और इसका पूरा पानी निकल गया है, आप देख सकते हैं। पूरा खट्टा पानी इसका निकल गया है और हल्का सा खट्टा टेस्ट इसमें होता है, जो कि श्रीखंड के लिए बिल्कुल ज़रूरी है। 400 ग्राम ये है तो इसमें हम 250 ग्राम 200 ग्राम शक्कर डालेंगे। मैं 250 ग्राम शक्कर डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से डालिएगा टेस्ट के अनुसार।
देखिए, शक्कर को हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। देखिए, मैंने शक्कर मिक्स कर ली है और ये मैंने इलायची पाउडर लिया है। बाद में हम इसमें इलायची पाउडर डालेंगे और ये चिरौंजी दाने हैं और ये मैंने थोड़ा सा दूध ले लिया है। हमको दूध की थोड़ी ज़रूरत पड़ेगी जब हम इसको बनाएंगे तब। अब चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए, Traditional Style से इस तरीके से बनता है। एक मलमल का कपड़ा एक पतीले पे बांध देते हैं और फिर हम उसकी सहायता से शक्कर और दही को छानते हैं। मैंने अपनी मम्मी और नानी लोगों को इसी तरह से बनाते हुए देखा है श्रीखंड। लेकिन इसका एक सब्स्टिट्यूट है। देखिए, ये ऐसी छन्नी आती है मार्केट में जिसमें एक पतला कपड़ा लगा होता है और ये छन्नी है, इसमें दो तह है, तो इससे हम श्रीखंड बनाएंगे। बिल्कुल उसी तरीके से बनेगा ये भी। देखिए, शक्कर और दही को जो हमने मिक्स करके रखा था उसको छन्नी पर डाल देते हैं हम। तो चम्मच की सहायता से अब हम इसको इस तरीके से छानेंगे। ये देखिए, धीरे-धीरे हम इसको छानेंगे जिससे कि दोनों मिक्स हो जाएंगे। पिसी हुई शक्कर जो हमने ली है, हमको इसके लिए पिसी हुई शक्कर ही लेना है। तो पिसी शक्कर और पिसी शक्कर जो होती है दही में मेल्ट होते जाती है तो आसानी से छना जाती है। और थोड़ा हमारा कर्ड काफ़ी पानी निकल चुका है तो हम उसमें दूध ऐड कर देंगे, जिससे कि इसमें अगर थोड़ा सा खट्टापन भी है तो वो भी कम हो जाता है और हमको इसको छानने में भी हेल्प हो जाती है अच्छे से दूध डालने से। लेकिन दही का पूरा पानी निकालना बिल्कुल ज़रूरी है। थोड़ा-थोड़ा दूध हम बहुत ही कम, आधा चम्मच हम दूध डालेंगे इसमें और इसको हम छानते जाएंगे। देखिए, आसानी से छन जाता है और बहुत ही अच्छे से बनता है, बिल्कुल Traditional Style में ही बनता है ये। आप देख सकते हैं, देखिए नीचे कितने अच्छे से श्रीखंड निकल रहा है। शक्कर और दही बिल्कुल एक जान हो चुके हैं। देखिए, इस तरीके से हम इसको निकालते जाते हैं। ये देखिए, तो ये तो हो गया Traditional Style. अब अगर आपके पास वक्त नहीं है, आप बहुत जल्दी में हैं और आप श्रीखंड खाना चाहते हैं तो मैं आपको दूसरे तरीके से भी बताऊंगी कि किस तरीके से हम इसको बहुत फटाफट बना सकते हैं। इसके लिए देखिए, ये हम एक मिक्सी का जार ले लेते हैं और इसमें ये मिक्सचर जो है दही और शक्कर का जो हमने मिक्स करके रखा हुआ था उसको डाल देते हैं। आधा हमने छन्नी से छान लिया है और आधा मैं आपको इसमें करके बताती हूँ। इसमें भी बहुत अच्छे से बनता है। ये देखिए, इसमें हम मिक्सी में डाल दिया है मिक्सचर को। हल्का सा बिल्कुल दूध डाल देंगे हम एक चम्मच इसमें। और इसको हमको बिल्कुल ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके चलाना है। बिल्कुल एक या डेढ़ मिनट में ये बनके तैयार हो जाएगा। बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है, नहीं तो ये बिल्कुल पतला लस्सी जैसे बन जाता है। तो बहुत ही सहूलियत से इसको चलाना है। देखिए, मैंने इसको चला लिया है और ये श्रीखंड बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। ये देखिए कितना अच्छा श्रीखंड बना है ये। ये भी बहुत अच्छे से बन जाता है, बहुत आसानी से बन जाता है। अब इसको हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। ये देखिए, एक बाउल में हमने निकाल लिया इसको। ये देखिए, दोनों बाउल में मैंने जो छन्नी से छान कर बनाया है और जो मिक्सी में बनाया है, दोनों श्रीखंड आप देख सकते हैं, दोनों को मैंने मिक्स कर दिया है। अब हम इसको सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। देखिए, मैंने सर्विंग बाउल में निकाल लिया है और मैंने एक कटोरी में थोड़े से दूध में केसर की कुछ पत्तियां डालकर रखी हुई है। तो जिसको केसर का फ्लेवर पसंद है वो आप चाहें तो पूरे में भी केसर डाल सकते हैं। मैं एक कटोरी में ही थोड़ा सा केसर मिक्स करती हूँ। अगर आपको इसका केसर का फ्लेवर पसंद है तो आप पूरे श्रीखंड में केसर मिक्स करिए तो उसका कलर भी चेंज हो जाएगा और उस केसर का फ्लेवर भी आएगा। मैं एक ही कटोरी में मिक्स कर रही हूँ। और इसमें हम इलायची पाउडर डाल देंगे। काजू और बादाम मैंने बारीक काट के रखे हैं, ये डाल देते हैं। चिरौंजी दाने डाल देंगे हम ऊपर से। देखिए, हमारा श्रीखंड बनकर तैयार हो चुका है। अब आप इसको फ्रिज में रख दीजिए और फिर ठंडा ठंडा सर्व कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल ना भूलिए। और एक बार इस रेसिपी से श्रीखंड ज़रूर बना कर देखिएगा, बहुत अच्छा बनेगा। Thank you.